अस्सलामुअलैकुम, रमज़ान मुबारक आप सबको। आज मैं आपको इस वीडियो में KHAJOOR SHAKE बनाना सिखाती हूँ। ये वीडियो बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर्स की शिकायत थी कि ये चल नहीं रहा है, कुछ मिनट के बाद बंद हो रहा है और बहुत सारे चाहते थे कि मैं उर्दू में बोलूँ, तो ये आप सबके लिए बनाना बहुत ही आसान है। और इस लॉकडाउन में जबकि कुछ ही चीज़ें हमारे पास दस्तयाब है तो उसमें ये बहुत ही लाइक कुछ ही चीज़ें इसमें ज़रूरत होती है बनाने के लिए और ये बहुत मज़े का बनता है। ये बच्चों के लिए भी अच्छा है, बड़ों के लिए भी, और इफ्तारी या सहरी दोनों टाइम आप पी सकते हैं और इससे बहुत पेट भरा भरा सा रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये शेक बनाने के लिए ये मैंने लगभग पंद्रह सोलह खजूर लिए होंगे। ये दो गिलास के लिए, लाइक मैंने एक गिलास के लिए आप सात या आठ खजूर लेंगे जो नरम होंगे। अगर आपके पास सख्त वाले सूखे वाले खजूर है तो आप उनको भिगो के रखिएगा पानी में या दूध में। और दूध मैंने दो गिलास लिया है, सो दो गिलास दूध के लिए, एक गिलास दूध के लिए आपको सात या आठ खजूर चाहिए होंगे। और मैंने यहाँ पे ज़ैफ़रान लिया हुआ है या के, केसर जिसको बोलते हैं। ये आप ये ऑप्शनल है, आप अगर आपके पास नहीं है, बट ये उससे थोड़ा फ्लेवर अच्छा आएगा और ये सेहत के लिए भी अच्छा होता है। इसको मैंने गर्म दूध में भिगोया हुआ है, नीम गर्म दूध में। सो पहले हम एक ब्लेंडर जार में खजूर ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा दूध हम ऐड करेंगे, पूरा नहीं करेंगे, पहले हम उसको थोड़ा प्योरे जैसा बनाएंगे। तो ये देखिए ऐसा हमने इसको ब्लेंड किया। अब हम पूरा दूध, इसमें सारा दूध जो हम हमारे पास है, दो गिलास, अगर आपने ज़्यादा लिया हुआ है तो उतना आप मिक्स कीजिएगा। और इस इसी टाइम हम इसमें सैफ़रॉन ऐड करेंगे। इसमें शक्कर डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको थोड़ा मीठा ज़्यादा पसंद है, वैसे खजूर तो काफ़ी मीठे होते हैं, तो आप इसमें थोड़ा सा शक्कर या शहद डाल सकते हैं। या अगर आपको और कोई फ्लेवर भी पसंद है, जैसे दालचीनी थोड़ा सा डाल सकते हैं या हरी ग्रीन इलायची पाउडर डाल सकते हैं। सो ये देखिए हमारा शेक बन गया है। आप खुद देख सकते हैं कितना गाढ़ा गाढ़ा है और बहुत मज़े का बनता है। आप इसमें कोई फ्रूट भी ऐड कर सकते हो। और मैं एक ऑप्शनल चीज़ यानी सब्ज़ा, या जिसको हम कश्मीर में बाबरी बोल, बोलते हैं, मुझे काफ़ी पसंद है, तो मैं इसमें मिला रही हूँ अपने वाले गिलास में। तो इससे भी इसमें बहुत मज़ा आ जाता है। अगर आपको पसंद है आप वो डाल सकते हैं, या कुछ फ्रूट्स या ड्राई फ्रूट्स जो भी आपकी पसंद का, अपनी पसंद का कुछ भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और ये इफ़्तार या सहरी के टाइम बहुत बहुत अच्छा रहता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा बना। Thank you for watching. दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।